सल्मान खान के लिए साल 2017 भले ही कुछ मायनों में अच्छा ना रहा हो लेकिन जाते जाते ही ये साल सल्मान खान को एक नहीं बलकि दो बड़ी खुशियां दे कर जा रहा है एक तरफ जहां सल्मान खान की इस हफते रिलीज हुई फिल्म टाइगर जिन्दा है बलॉक बस्टर घोशित हो गई है तो वहीं दूसरी और सल्मान भारत के सबसे ज्यादा कमाई करने वाले एक्टर बन गए है 2017 में सल्मान खान ने किसी और एक्टर या एक्टरेस से ज्यादा कमाई की है फॉर्ब्स ने फॉर्ब्स इंडिया सिलाबरिटी एक सालिस्ट नाम से एक लिस्ट निकाली है जिसमें सल्मान खान 23.8 तीन करोड रुपे की कमाई के साथ पहले स्थान पर है भले ही 2017 में सल्मान की आई फिल्म ट्यूब लाइट फ्लॉप रही बावजूद इसके कमाई के मामले में सल्मान खान ने शाहरुक खान से लेकर अक्षे कुमार और मेगा स्टार अमिता बच्चन तक को भी पीछे छोड़ दिया है झाल